नमस्कार मित्रू, मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास और मेरे चैनल का नाम है संस्कृत साहिते बन संस्कृती जैसा कि पहले भी आप से कहा कि संस्कृत भाषा की सेवा के लिए है संस्कृत साहित्से से आपको अगर जरा सा भी प्रेम है तो आप इस चैनल पर आनंद ले सकते हैं यहां रामायन की कठा में जो वास्तिवीर तत्य वालमी की न प्रस्तुत की हैं उनको मैं प्रस्तुत करता हूँ महाभारत में जो वास्तों में महारशिवेदर व्यास ने लिखा उसको मैं प्रस्तुत करता हूँ वरतमान में इनके सुरूप बहुत बदल गए हैं खास करके जब सीरियल आते हैं टीवी पे ये प्रोग्रम दिखाये जाते हैं तो उनमें बहुत सारे परवरतन लोगों के अपेक्शाम के अंसार किये जाते हैं तो वास्तिविक्ता को अगर आपको जानना है तो मेरे चैनल पे ये सारी चीज़ें आपको अपलब्द हैं लेकिन यहाँ पे बात है इलेक्शन की इस प्लेलिश्ट में और इस वीडियो में मैं आज आपके साथ बात करूँगा मतदान मतख किस प्रकार से मतदान केंदर जो आपको बनाना है उसको आप किस प्रकार से बना है देखिए मतदान केंदर में अंदर आने और बाहर जाने के लिए अलग-अलग दरवाजे हों ये सबसे उत्तम बूत होता है लेकिन जैसा कि मेरे अनभवों से भी मैं जानता हूँ और आपको भी इस प्रकार के अनभव हुए ही होंगे जिन्हों ने ये काम किया है कि इस प्रकार के बड़े रूम या हॉल हमें नहीं प्राप्त होते हैं कि जिनमें दो दर्वाजे हों एक दर्वाजे से व्यक्ति आयोगी एक दर्वाजे से निकल जाए ऐसी स्थिती में सबसे पहला काम हमारा ये है कि जो हमारा मुख्य दर्वाजा है उसके बीच में किसी भी तरीके से हमें एक ऐसी रसी बांग दें जिससे आधा दर्वाजा अंदर entry के लिए हो जाए और आधा दर्वाजा बाहर निकलने वारों के लिए हो जाए आप उस जगे पे जो आपके हैं पुलिस वाला है उसको भी बिठा सकते हैं जिससे वो यह ववस्ता रख पाए कि एक साइट से लोग आए और एक साइट से लोग बाहर जाएं लेकिन वो आपके मददान के अंदर के बाहर ही खुरसी डालके बैटेगा वो अंदर नहीं बैट सकता है तो सबसे पहला काम के दिए कि दरवाजे को दो विभाग में बाट दीजिए अब यह अप्ख्यार लग करना है कि वो जैसे ही रूम के अंदर आए सबसे पहले वो जो फर्स्ट पोलिंग ओफिसर है असिस्टेंट प्रिसाइडिंग है यह फिर प्रिसाइडिंग ओफिसर जिस प्रकार की विवस्ता करें उस व्यक्ति से उसकी मुड़ाकात होगी जो उससे उसका परचे करेगा और जो इस चीज को तह करेगा सुनिशित करेगा कि यह यही व्यक्ति है और उसके पास वो फॉपी होगी जिसमें वो मार करेगा निशानी करेगा इसके बाद वो कंडिडेट आगे दूसरे ओफिसर के पास जाएगा दूसरा ओफिसर उसके उंगली पे निशान उसके signature करवाएगा अगर वो नहीं पढ़ा लिखा तो अगो उठा का निसान लगवाएगा और उसको एक slip देगा जो slip वो तीसरे अधिकारी को देगा जाकर के और तीसरा अधिकारी जो है उस slip के आधर पे control unit में से ballot button दबाएगा और वो मत दान करने के लिए जा सकता है वो अंदर जाकर के इस यू की view में अपना जिसको उसको मत देना है उसको मत देगा और यहां अभीव का आवाज आपको सुनाई देगा वो बाहर चला जाएगा लेकिन यह इस क्रम में जैसा मैंने बताया है कि सबसे पहले फर्स्ट पोलिंग ओफिसर फिर सेकेंड पोलिंग ओफिसर और फिर थर्ड पोलिंग ओफिसर यह तीन एक क्रम में बैठें यह बड़ा ही जरूरी है जिससे कि लाइन में लेकिन इनके बीच में अगर थोड़ा थोड़ा स्पेस आप दे देंगे तो एक व्यक्ति और आराम से खड़ा रहा सके इस प्रकार की जगे बन जाएंगे तो इन तीन लोगों को आप क्रम में बिठा दीजिए ध्यान रहे जो एजेंट आएंगे वो इन तीनों लोगों के पीछे बैठेंगे जो भी एजेंट आएंगे वो इन तीनों लोगों के पीछे तो इनकी व्यवस्था को करनी है हम इतना तो समझी सकते हैं कि कहीं भी हो किसी भी राज्य में हो मुख्य दो या तीन पार्टियों तो ऐसी है जिनकी बीच में यह संगर्स हो रहा होगा तो वह मुख्य दो या तीन पार्टियों के एजेंट तो वहां बैठेंगे उनकी लिए हमें कोई विवस्था क अगर नहीं है तो अपनी कुरसियां लाएंगे इन को भी नहीं है लेकिन हमगे जगह के लो बेंगे तो रूम जहां हमारे लोक्ष काम है, वो अपनी एक कुर्सी और टेवर अलग अस तरीक के से इत्य लगा सक्ता है कि जिससे वो सारे चीज को monitor कर पाए यहाँ पर मैं आपको इस चित्र दिखा रहा हूँ और उस चित्र में ये सारी चीज़ें आपको बताई गई है जैसा कि इस चित्र में दिखाई दे रहा है presiding officer ने अपना स्थान अलग बनाया हुआ है left side में मतदार कुटीर बनी हुई है और नीचे के भाग में चित्र में आपको polling officer 123 बैठे दिखाई दे रहे हैं इन polling officers के पीछे के हिस्से में agent के लिए जगे होगी दरवाजे पे भी आप देख पा रहे हैं in or out दोनों के विभाग बनाये हुए है प्रमुख अधिकारी है जो presiding officer है जो पीठा सीन अधिकारी है वो इन मैंसे किसी चीज का हवाला नहीं लेगा न तो वो मार्क कोपी रखेगा न निशानी करेगा ना ही वो ब्यू सीव अपने पाद ब्यू तो मतदान कुटीर में होगा लेकिन सीव का भी वो जवाबदारी नहीं समालेगा वो घुमदार है सब को देखता रहे क्योंकि कई वार उसको मतदान केंदर के बाहर भी चक्र लगाने जाना पड़ सकता है कि वहां की क्या स्थिति दानने के लिए लेकिन ध्यान रहे आपकी जवाबदारी है क्योंकि अगर ये आवाज नहीं आया है इसका मतब उसका वोट नहीं पड़ा है और अगर उसका वोट नहीं पड़ा है तो आपके सत्र का रेजिस्टर और आपके स्यू का टूटल मिलेगा नहीं वहां गड़बड़ हो जाएगी इसलिए प्रतिक मतदाता मत दे करके ही जाए वो बिना उसका मत काष्ट की उसमें दीरे से बटन दवाया किसी विज़े से मत नहीं पड़ा या कई बार क्या होता होने नहीं मालूम होता है कि हमें ब्लू बटन दवानी है वो जहाँ पे लाल लाइट होती है ना उस लाल लाइट होने वाली जग्ये पे दबाते है कई वारतों जहां उनका निसान होता उस निसान को टच करके चले आते हैं तो ऐसी स्थिति में वीप का आवाज नहीं आएगा तो वीप का आवाज आए यह आपको सुनिस्चित करना है ध्यान रहे मत कुटी जो आप बनाए वहाँ प्रकास की विवस्था होनी चाहिए जिससे हर व्यक्ति को दिखाई दे कि कौन सा किसका सिंबोल है कौन सा किसका नंबर है वो देख पाए लेकिन इसके साथ ही उसके पीछे कोई खिड़की कोई धरवाजा इस प्रकार की विवस्था नहीं हो कि वो किसको मत दे रहा है इस चीज को कोई देख पाए अगर आपके यहां लाइव टेलिकास्टी चल रहा है बहुत सारे ऐसे सेंश्टिव गूत होते हैं जहां गवर्मेंट की विवस्था करती है कि वहां से लाइव टेलिकास्ट होना चाहिए या वहां से बेब कैमरा लगे होते हैं जिसी कि उसको देखा जा सके तो ऐसी स्थिती में आपको बड़ा ही ख्याल इस चीज कर रखना है कि आपकी जो मत कुटीर बने कि इसको दिया जा रहा है क्योंकि बड़ा ही गोपनी होता है और इसकी गोपनी इता का पुरा-पुरा ख्याल रखा जाए ये भारती निर्वाचन आयोग की पहली शर्त है तो मत कुटीर आप इस तरीके से बना है दूसरी बात मत कुटीर बनाने के लिए आपको जो पूठा वगेर दिया गया है चूंकि इस बार आपका वीव और आपका जो वीवी पैठे दोनों वहां रखे जाएंगे इसलिए टेवल थोड़ा बड़ा होना चाहिए जिस पे ये दोनों चीज़ें आ जाएं वैसे इस बार जो वीवी पैठा आया है उसकी साइज थोड़ी पहले से सलीम हो गई है वो ज़्यादा नविवान दिखता है और जो वीव है वो तो जैसे पहले था उसी प्रकार से है अब जो मत कुटीर है उसके अंदर आप सीधे हाथ की तरफ वीव रखेंगे और उल्टे हाथ की तरफ आप वीवी पैठ रखेंगे इससे क्या होगा कि सीउ का बटन दबाने के बार व्यक्तिर की तुरंत ही नजर बाइंग साइट चली जाएगी और वहां उसको ये मालूम पड़ जाएगा कि जिसके नामका उसने बटन दबाया है उसी के नाम की शिप वहां पे आई है वोग शिप ना तो घर ले जा सकता है वो शिप को खाली साथ सेकेंड के लिए देख सकता है साथ सेकेंड के बाद दुबारा देखना जाएगा तो देखने को नहीं मिलें क्योंकि वो आटोमेटिक कटके नीचे गिर जाएगे जैसा कि आपको ट्रेनिंग में बताए गया होगा तो इस प्रकार से फिर से इक बार हम बता दें कि आपको मतदान केंडर कैसे बनाना है सबसे पहले दरवाजे को दो भाग में डिवाइड कर दीजिए उसके बाद इस प्रकार की बैठर दिवस्ता बनाईए जिस पर पोलिंग 1, पोलिंग 2, पोलिंग 3 बैठ सकें पोलिंग 1 के पास आइडेंटिफिकेशन की जवाबदारी होगी जो पोलिंग 2 हैं उनके पास स्याही का निसान करना और सिगनेचर लेना और अंगोठा लगवाना वगेरे की कामगीरी उनको करवानी रहेगी और जो तीसरे हैं उनके पास कंट्रोल यूनिट होगा जिस में अधिकारी जो हैं उनकी विवस्ता इस प्रकार से होनी चाहिए कि वो इन से सबसे तीनों से अलग बैठ पाएं और वो सब पे उनकी नजर रहे है कि पहला प्रकास की विवस्ता हो देखने वारे को प्रकास की अर्चन ना हो और दूसरी बार पूर नता वोपनी हो इसको कोई और देख ना पाएं थोड़ी सी बात मतदान के अंदर के बाहर की कर देते हैं आपको कुछ इस प्रकार के श्टीकर्स दिये जाते हैं जिनको आप बाहर लगाना पड़ता है महिलाओं की लाइन और पुर्सों की लाइन अलग करने के लिए आप वहां श्टीकर लगा सकते हैं आप खाये साब एक ही दरवाजा है एक एक विक्ति अंदर आप गता है महीलाओं की लाइन अलग-अलग लगेगी तो कैसे दो लोग अंदर आप आएंगे नहीं एक बार महिला आएगी इक बार पुरुस आएगा एक बार पुरुस आएगा ये भी जलूरी न करके इन चीजों को देख सकता है और इस प्रकार की सूचना है दे सकता है अगर आपका किसी गाउं में और किसी ऐसी जगे पे मतदान के इंदर आया है तो वहां आपको 100 मीटर की जो हद है उसको भी जड़ा मार्किंग किया होता है वहां तक देखना है कि कोई भी इस प्रकार का व्यक्ति या कोई भी इस प्रकार का निशान या कोई भी इस प्रकार की जिससे किसी पार्टी वी से इसको लाब हो उसकी व्यवस्ता वहाँ पे नहीं होनी चाहिए तो अगर इस प्रकार से सारी तेयारियां आप सुन्दर ढंग से मद्दान मथब बनाएंगे मद्दान कैद्र बनाएंगे तो आपको पूरे दिन काम करने में बड़ी आसानी रहेगी एक चीज का और ख्याम लगिएगा कि सीव से वीव और वीवी पैट तक जो एक वाहर जाएगा आपका वो वाहर किसी के पैर में नहीं फसे उस वाहर से किसी को परेशानी ना हो और वो वायर मुस्किल में ना पड़े, नहीं तो वो वायर सिदा वीवी पैट में लगा होता है और एक बार भी जटका लगा वीवी पैट अगर अपनी जगे से हिल गया तो जैसा मैंने पहले वीडियो में बताया था कि वीवी पैट अगर जोड से हिल जाए तो और Unlock Condition की स्तितिमा हो तो परिशानी हो सकती है वीवी पैट आपका काम करना बंद करतेगा ऐसी स्तितिमा आपको वीवी पैट बदलना पड़ेगा तो जो वायर है वो आपका बड़ा ही सुरक्षित होना चाहिए लेकिन उसको सुरक्षित करने के लिए आप उसको कपड़े से ढख नहीं सकते हैं आप उसको किसी चीज़ से दवा नहीं सकते हैं इसका चुनाव आयोग ने स्पष्ट उलेक किया है कि ऐसा आप नहीं कर सकते हैं वायर खुला होना चाहिए और फिर भी कोई कोई उस वायर में फसे नहीं किसी को वायर से अर्चन ना हो इस चीज का ख्याला आपको रखना है ये बड़ा ही ज़व निवाद है धन्यवाद अगले वीडियो में हम चर्शा करेंगे मूख पोल अगर आपको ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो मित्रों के साथ शेयर करें अधिक से अधिक लोगों को इसका लाव हो धन्यवाद देखतर ही मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास और मेरे चैनल कर ना में संस्क्रिट साहि हम करेंगे लोगोेच्थ ये जो